अपनी एक जमी अपना एक आकाश पैदा कर, तो अपने लिए एक नया इतिहास पैदा कर, मांगने से कब मिलती है खुशी मेरे दोस्त, मांगने से कब मिलती है खुशी मेरे दोस्त, तो अपने हर कदम पर विश्वास पैदा कर, आज हम आपकी मुलाकात जिस शक्स से करा रहे हैं वो है दंतेश्वरी कॉलेज ऑफ फार्मेसी के फाउंडर एवम चेयर्मैन आपको यह जानकर आश्चरी होगा कि कोटपाड निवासी आधरणिय डॉक्टर शुरूति रंजन सर ने अपने कैरियर सिपला फार्मसीटिकल कंपनी में प्रारंप किया तत्पश्चात इनकी प्यात्रा साओधी अरेबिया एजिप्ट जॉर्डन से होते हुए ओडिसा और बस्तर के विभिन स्थानों में एक हेल्थ प्रोफेशनल के द्रिश्टिकोन से फार्मेसी महविद्यालेयों की स्थापना से जुड़ी जो लाखों ग्रामिन विद्यार्थियों को आसानी से आश्रदी अज्यान उपलब्द कराती हैं कई ऐसे ग्रामिन छेत्र हैं जहां न डॉक्टर्स है ना क्लिनिक फार्मेसी की पढ़ाई करने वाले ये विद्यार्थी इन सभी जगहों के लिए ईश्वर प्रदत एक वर्दान है तंतेश्वरी कॉलेज फार्मसी दोहजार उन्नीस में सुरू हुआ है जग्दलपूर में जग्दलपूर से दस किलमेटर दूर बोर पदर राइपूर रोड के उपर हैं और यहां के दो कोर्से हम लोग इंपार्ट कर रहे हैं एक दो साल वाला डिकलोमा फार्मसी कोर्स औ और चार साल वाले बी फार्मसी कोर्स है जो की ग्रजुएट कोर्स है और दोहजार उन्नीस से अब हमारे दो बैच्च डिकलोमा के पास आउट करके फार्मसी रिजुस्ट्रिशन करके अपने जॉब में लगे हुए हैं और हमारे बी फार्म के पहला बैच्च दोहजार उन इस इंस्ट्यूशन एक अनोपा इंस्ट्यूशन है जो बस्तर डिस्टिट में पहला बी फार्मसी कोर्स चलो गुआ है और फार्मसी एक जॉब ओरियेंटेड और प्रोफेशनल दिग्री है जिसको करने के बाद बचें जितने भी मेडिसिन दबा बनने वाले कमपनिया हैं उ खुद टबलेट, कैप्सुल, वाइनमेंट, इंजेक्शन ये सारे दबाई बना सकते हैं और ये जो हमारे पाटे करन में भी यही सब सिखाय जाता है फार्मसी पूरा दबाई के बारे में पढ़ाय जाता है दबाई कैसे बनते हैं कैसे उसका इस्तमल किया जाता है और इस् इतने भी कोर्से से वही फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोजिके रिलेटर्ड है जो ट्वेल्थ में बच्चे पढ़ते हैं उसी का ही एक रूपांतरित कोर्स है यही सब बेसिकली यही सारे कोर्से से और इसको छोड़के हम एमन एनकमी के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि दवाए के बारे में जानना ज़रूरी है तो अपने सरीर के बारे में ग्यान होना बहुत ज़रूरी है तो बेसिकली यही फार्मसी है और यहां के जो बच्चे हैं वो फार्मसी पढ़े और अपने एरिया का जो हेल सिस्टम है उसको संभाले क्योंकि बस्तर डिस्टिक रू जो मोश्री लोग लोर मेडियम क्लास से आये रहते हैं और यहां पर हमारे स्वास्ते व्यवस्ता को फार्मसिस्त ही रखे हुए तो हम चाहते हैं कि हमारे इस एरिया के बच्चे यहीं पर पढ़े और अपने गाओं में जो स्वास्त सेवा प्रदान करें ताकि जो इंटेलिय डॉक्टर्स रूती रंजन सर से फार्मसि ही क्यों इस विशय पर सुन रहे थी आज के इस युग में जब हम अव्यवस्ते जीवन शहली प्रदूशत वातावरन के कारण अनेक बिमारियों से घेरे हुए हैं तो फार्मसिसी की शिक्षा द्वारा हम हमारे समाज को स्वस्त कि दिशा में जरूर अग्रेसर कर सकते हैं